नमस्कार किसान भाइयों, आप सभी का स्वागत है फिर से आप ही के चैनल Usha की किरण में। किसान भाइयों, आज हम बात करने वाले हैं Eicher के एक और शानदार Tractor के बारे में, जिसको कि आप काफ़ी सारे कामों के अंदर इस्तेमाल कर सकते हैं। चाहे वो जुताई का काम हो, लोडिंग का काम हो, ट्रॉली चलाने का काम हो, तमाम सारे कामों के अंदर आप Eicher के 241, 42 मॉडल जो आते हैं इनका आप बखूबी इस्तेमाल कर सकते हैं। एक कम खपत के साथ में आने वाला ये Tractor आपको अच्छी से अच्छी परफॉर्मेंस देने का काम करता है। तो चलिए हम चलते हैं Tractor के पास में और जानते हैं इसके कुछ खास फीचर्स के बारे में। सबसे पहले हम देख सकते हैं किसान भाइयों, यहाँ पर फ्रंट जो फेसिया है इसका काफ़ी स्लीक और काफ़ी सुंदर यहाँ पर दिया गया है। काफ़ी खूबसूरत आपको यहाँ पर इसके अंदर लाइट मिलती है जो कि नाइट के समय में आपकी राहों को रोशन करती है, खेतों में चलाने को आसान करती है और काफ़ी खूबसूरत जो है इसका आपको फ्रंट फेसिया यहाँ पर दिखाई देता है। काफ़ी शानदार इसके अंदर आपको 40-50 किलो का इसके अंदर जो है फ्रंट में लोड भी दिया गया है, जिससे कि आपका Tractor जो है काफ़ी बैलेंस होकर के यहाँ पर ये चले। और यहाँ पर मैं आपको Tractor के अंदर इसकी सबसे पहले आवाज़ सुनाना चाहूँगा, क्योंकि इस Tractor की जो आवाज़ है हम दूर से ही पहचान सकते हैं। तो किसान भाइयों, इस Tractor की आवाज़ को आप रात में सोते हुए भी पहचान सकते हैं, क्योंकि ये जो Tractor की आवाज़ है ना, ये एक स्पेशल आवाज़ है जो कि आपको Eicher के सिंगल सिलेंडर Tractor के साथ में ही देखने के लिए मिलती है। सिंगल सिलेंडर का होने के कारण ही आपको इसकी आवाज़ जो है इस तरह की सुनाई देती है। अगर हम साइड में देखें तो यहाँ पर आपको एक्सट्रैक्ट मिलेगा देखने के लिए, जो कि इसके अंदर आपको लेटेस्ट टेक्नोलॉजी मिल जाती है। उसका नेमिंग है, Eicher की नेमिंग है। यहाँ पर आपको 241, 242 में भी ये Tractor आपको अवेलेबल होता है। फिलहाल हम 241 की बात कर रहे हैं। किसान भाइयों, इस Tractor को आप 3,80,000 रुपए के ऑन रोड प्राइसेस में फरीदाबाद शहर के आसपास में खरीद सकते हैं। अगर आप हमें फरीदाबाद के आसपास से देख रहे हैं तो आप कमल Tractor पर संपर्क करें, जहां पर आपको काफ़ी विशेष डिस्काउंट भी अभी इस त्योहारी सीजन पर यहां पर दिया जा रहा है। अगर हम डिस्काउंट की बात करें तो 10,000 रुपये तक का आपको सोने का सिक्का यहाँ पर मिल जाने वाला है। चलिए बात करते हैं हम इसके Tractor के टायर्स के बारे में। यहाँ पर आपको काफ़ी अच्छे इसके अंदर जो है लाइलॉन के टायर दिए गए हैं, जो कि जेके के टायर हैं। अगर हम इसके साइज की बात करें तो यहाँ पर आपको इसके अंदर 8-16 के आपको जो है इसके अंदर टायर मिल जाते हैं। काफ़ी ड्यूरेबल टायर हैं। Tractor के अंदर आपको ऑयल इमर्स ब्रेकिंग सिस्टम मिलता है, जिससे कि आपके Tractor की ब्रेकिंग काफ़ी अच्छी हो जाती है। इसी तरह से अगर हम देखें पीछे वाले टायर को तो यहाँ पर आपको पीछे की साइड में 12, 4, 28 का टायर जो है पीछे की साइड में दिया गया है। अगर हम किसान भाई इसको पीछे से देखें तो आप देख सकते हैं चारों ही साइड में आपको इसके अंदर काफ़ी खूबसूरत इंडिकेटर दिए गए हैं, जो कि आपकी नाइट में विजिबिलिटी को काफ़ी शानदार करते हैं। Tractor के अंदर आपको यहाँ पर लिफ्ट क्षमता भी काफ़ी अच्छी खासी मिल जाती है। यहाँ पर आपको 1200 kg तक का इसके अंदर जो है लिफ्ट सिस्टम मिलता है, जिससे कि आप इजीली यहाँ पर आप अपना सामान वगैरह उठा के ले जा सकते हैं। हाइड्रोमेटिक लिफ्ट सिस्टम आपको इन Tractor के साथ में दिया जाता है।
540 आपको इसके अंदर जो है रिवर्स PTO RPM दिए गए हैं और यहीं पर आपको पीछे की साइड में पॉइंट मिलता है जिससे कि आप इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शन यहाँ से लेके जा सकते हैं। जगह जगह पर आपको हिंजिंग वगैरह के भी ऑप्शंस यहाँ पर काफ़ी सारे मिल जाते हैं, आप तमाम सारी चीज़ों को यहाँ पर कनेक्ट कर सकते हैं। पानी की बोतल रखने के लिए जगह दी गई है हमारे किसान भाइयों के लिए, मोबाइल को चार्ज करने के लिए सुविधा दी गई है। यहाँ पर आपको सिगरेट लाइटर का भी इस्तेमाल करने की व्यवस्था इसके साथ में हो जाती है। यहाँ पर आप देख सकते हैं पीछे की साइड में एक लाइट भी दी गई है जो कि नाइट के समय में पीछे आपको दिखाने का काम करती है। तो ओवरऑल काफ़ी सारी सुविधाओं और काफ़ी सारे फीचर से लैस है हमारा Eicher 241 Tractor. अगर हम इस साइड में देखें तो किसान भाइयों, ये जो आपका ड्राई फिल्टर है इसके साइड में जो है राइट हैंड साइड में इस साइड में दिया गया है और वहाँ पर आपका साइलेंसर दिया है, एग्जॉस्ट पाइप दिया है, जिससे कि ट्रैक्टर चलाते समय हमारे किसान भाइयों की तरफ धुआं वगैरह यहाँ पर ना जा सके। यहाँ पर आपको single cylinder air cooled engine मिलता है जिसके अंदर आपको पानी वानी नहीं डालना है और काफ़ी सिंपल इंजन है जिसका मेंटेनेंस करना भी काफ़ी आसान हो जाता है। एयर कूल्ड इंजन है जो कि हवा के माध्यम से ही ऑटोमेटिकली ये जो है यहाँ पर ठंडा हो जाता है। यहाँ पर आपको इसके अंदर ऑयल पंप वगैरह, फिल्टर वगैरह दे दिए गए हैं। इसकी जो बैटरी है किसान भाइयों, उसको राइट हैंड साइड में ना लगा करके यहाँ पर लगाया गया है। एक जगह का अच्छा खासा इस्तेमाल यहाँ पर किया है कि फुट स्टेप का भी काम हो जाता है और बैटरी भी हमारी यहाँ पर समुचित रूप से यहाँ पर रखी जा सकी है। यहाँ पर आप देख सकते हैं इंजन काफ़ी खुला खुला है। ये आपका यहाँ पर अल्टरनेटर हो गया, या आपका इसका इंजन सिलेंडर हो गया और ये तमाम सारी चीज़ें आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाती हैं। और यहाँ पर इस ट्रैक्टर के साथ में आपको इसके अंदर ऊपर की साइड में डीजल टैंक मिल जाता है जिसकी कैपेसिटी यहाँ पर रहेगी लगभग 35 लीटर के आसपास आप जो है यहाँ पर डीजल फिल कर सकते हैं। सीटिंग की अगर हम बात करें तो हमारे किसान भाई आसानी से यहाँ पर बैठ सकते हैं। सीट वगैरह जो है इनको काफ़ी अच्छी मिलती है, जिसका सस्पेंशन काफ़ी अच्छा है। आगे पीछे करने का आपको यहाँ पर सुविधा नहीं मिलेगी क्योंकि यहाँ पर आपको इसके अंदर फ्रंट में गियर दिया गया है। अगर किसान भाई हम इसके गियर की बात करें तो यहाँ पर इसके अंदर आपको 5 गियर मिलते हैं आगे की साइड में और एक मिल जाता है आपको यहाँ पर रिवर्स गियर। तो फ्रंट में आपको इसका गियर मिलता है, इजीली आप अपने ट्रैक्टर को ऑपरेट कर सकते हैं। आप देख सकते हैं चलाने के समय पर आपको काफ़ी अच्छा खासा स्पेस यहाँ पर मिल रहा है और हमारे किसान भाई साइड में भी अपने मित्रों को बिठा सकते हैं। यहाँ पर हमें इसका टूल किट भी दिया गया है जिससे कि हम अपना टूलिंग का जो सामान है वो यहाँ पर इजीली रख सकते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं आपको लिफ्ट के जो लीवर है वो मिल जाते हैं। तो किसान भाइयों, इसका स्टीयरिंग हालांकि ये मैकेनिकल स्टीयरिंग है लेकिन ये फिर भी सॉफ्ट है। अगर आप चाहेंगे तो इस वाले वेरिएंट को, इस वाले मॉडल को आप पावर स्टीयरिंग के साथ में भी परचेज कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको काफ़ी सारे कंट्रोल्स दिए गए हैं। कंट्रोल इन्फॉर्मेशन है, चाबी लगानी है, यहाँ से आप अपनी लाइट्स वगैरह को ऑन करते हैं। यहाँ पर आपको इंजन को ऑफ करना है, ये आपको फ्यूल गेज, टेम्परेचर गेज मिल जाता है। यहाँ पर आपके जो है जब आप इंडिकेटर वगैरह ऑन करते हैं उसकी इन्फॉर्मेशन शो होती है। यहाँ पर आपको फ्यूल मीटर दिया गया है, फ्यूल गेज मिलता है। यहाँ पर आपको कितना ओडोमीटर है वो तमाम सारे कितना कंज्यूम किया वो सारी चीज़ें आपको यहाँ पर दे दी जाती हैं। और यहीं पर इसके अंदर आपको इसके अंदर जो है डीकम्प्रेशन करने का भी एक पॉइंट दिया है जिससे कि आप अपने ट्रैक्टर को यहाँ से ईजिली ऑपरेट कर पाते हैं। ये आपका इंडिकेटर का हो गया, ये इंडिकेटर हो गया। यहाँ पर आपको इसके अंदर जो है गियर लीवर यहाँ पे भी दिया गया है। इसको हम एक तरह से कहें तो क्रूज कर सकते हैं कि हम अगर लंबे समय पर जा रहे हैं, हमें पेडल ऑपरेट नहीं करना है तो हम इसको प्रेस कर देंगे और हमारा जो ट्रैक्टर है एक कंट्रोल्ड स्पीड के अंदर जो है लगातार दौड़ता रहेगा। ये आप देख लीजिएगा इसका गियर लीवर एक बार फिर से, और इस तरह का ओवरलुक हमें इसका जो है दिखाई देता है ओवरऑल।
किसान भाइयों, इसकी इस टाइम इस पे 241 पे स्कीम चली हुई है कंपनी की। ये है 3,80,000 रुपये का ट्रैक्टर है। उसके ऊपर एक सोने का सिक्का है 10,000 का। अगर आप नहीं लेते हो तो 10,000 आपको कम हो जाएंगे, आपको ट्रैक्टर पड़ जाएगा 3,70,000 रुपये का। और इसकी जो डीजल की खपत है, वो डीजल की खपत है इसकी घंटे की 1.5 लीटर की। और आप इसको ऑयल ब्रेक में भी ले सकते हो और आप पावर स्टीयरिंग भी ले सकते हो, उसकी थोड़ा सा कीमत बढ़ जाएगा। भाई यही चीज़ है, बढ़िया।